तो वोट इसब पीपल कैसे हैं आप सब लोग मेरा नामें गॉरफ और आप देख रहे हैं मेरा चैनल टेकी गॉरफ तो दोस्तों आप लोगों ने सुनी लिया होगा कि शाओमी ने पोको एफ़वन को लांच कर दिया है और पोको एफ़वन अभी करेंटली 20K के बजट में कि आपका MIUI और इसमें जो आप लोगों लुंचर मिलेगा वह ओगा वो होगा जोकी एक नया लुंचर है जो कि यूशने आप लोगो डिपल्ट लॉंचर मिल जाता है और उन्हों नहीं ये भी पता है मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने किसी भी शाओमी के फोन पर पोको लांचर को कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं और इसमें आपको कोई भी एरर नहीं आएगा तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक जरूट कर दीजिएगा और हो क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे वीडियो लेकर आता रहता हूं तो दोस्तों यहां मैं अपने फोन पर आ चुका हूं और यह आप देख सकते हो यह जो फोन है वो है रेड्मी नोट 5 प्रो और इसमें मैं आप जो हो पोको लांचर इंस्टॉल करूंगा इसमें आप देख सकत हो करेंटली एमा युवाई टेन का लॉंचर जह वो चल रहा है और देख सकते हो एमा युवाई टेन इंस्टॉल है तो आप मैं आप लोगो बताऊंगा कि पोको लांचर को किस तरह से इंस्टॉल करना है तो दोस्तों सबसे पहले आप लोग को डिस्क्रिप्शन में एक ल जाएगा जहाँ पर आप लोगो स्टेप्स फॉलो करने परेंगे तभी आप फाइल को डाउनलोड कर पाऊगे तो पहला स्टेप यह है कि आपको सब्सक्राइब पर क्लिक कर दिना है तो यह आपके सामने यूट्यूब आप में ओपन हो जाएगा आप देख सकते हो आपके सब्सक्राइब अपर ग्रेंटीग आ गया तो सिंप्री डाउनलोड नाउप पर क्लिक करूँगा तो आपके सामने जो मेन पेज है वो ऑपन हो जाएगा आप देख सकते हो मेरा एक एक एपके जोए वो डाउनलोड हो जाएगा तो यहाँ मैं इसे डाउनलोड कर लेता यह आप देख सकते हो Poco Launcher जो है आपका Global यहाँ पर आप देख सकते हो डाउनलोडिंग शुरू हो गया है और यहाँ इसे डाउनलोड होने में थोड़ा समय लाएगा तो तब तक के लिए मैं वीडियो को पॉस्ट कर देता हूँ तो दोस्तों यहाँ पर मैंने आपके डाउनलोड कर लिया है यहाँ आप देख सकते हो Poco Launcher सिंप्ली मैं इसे यहाँ से इंस्टाल कर लूँगा आप लोग के सामने इंस्टाल कर रहा हूँ तो यहाँ देख सकते हो और यहाँ बैक जाएंगे आपको एक Poco Launcher का option मिलेगा यहाँ मैं इसे default set कर देता हूँ और देख सकते हो हमारा Poco Launcher स्टार्ट हो रहा है तो यहाँ मैं इस Poco Launcher का Poco Wolf पर रहने देता हूँ यहाँ आपसे कुछ permissions मांगेगा तो simply आप उसे allow कर दीजेगा यहाँ मैंने allow कर दिया storage का permission मांगेगा वो भी allow कर दिया और यहाँ हमारा Poco Launcher जो रहेडी हो चुका है यहाँ आप देख सकते हो हमारा Poco Launcher बिल्कुल वो Pixel 2 के launcher की तरह हो गया है और इसमें मज़े की बात यह है कि इसमें आपका जो search बार है वो नीचे के तरफ है तो आपका जो हाथ है वो बार बार उपर करके search बार नहीं करना परेगा आपका जो search बार है वो नीचे कर दिया गया है ताकि searching में वो आसानी हो जाए और यह बिल्कुल वो fluidly work करता है कोई भी error नहीं है आप देख सकते हो एक bounce effect है वो भी इसमें है और इसमें 30 touch का भी option है यह आप देख सकते हो trending subscription search इसमें जो है वो उसका भी option मिल जाता है और इसमें एक और चीज़ है इसमें आप आईकन पैक भी change करे सकते हो यहाँ मैं जाता हूँ setting में उसके बाद more में उसके बाद icon pack आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर icon pack भी रखा है तो यहां मैं अपना एक icon pack लगा रहा हूँ यह आप देख सकते हो मेरा icon pack भी apply हो चुका है और इसमें कोई भी error नहीं आया और यह fluidly work करता है कोई भी error नहीं है और यह देख सकते हो बिना error के हमने download कर लिया प्ले स्टोर से तो download नहीं हो रहा लेकिन हम manage आपको method बताया इससे आप अपने phone पर easily जो है वो download कर सकते हो तो दोस्तो यही था आज की वीडियो में मुझे उमीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया तो इस वीडियो को like ज़रूर कर दीजेगा और हो सकते तो इस चैनल को भी subscribe कर लिएगा क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लेकर आता रहता हूँ तो दोस्तो मिलता हूँ आपसे नेक्स्टोर एक्साइटिंग वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद वंदे मातरम Always keep smiling Thanks for watching